Hello students, welcome to Tiwari Academy. आज हम क्लास सेवन्थ मैथमेटिक्स में chapter two Fractions and Decimals की Exercise 2.1 डिस्कस करेंगे। इसका पहला क्वेश्चन है, which of the drawings A to D shows two and two into one by five, two into one by two, three into two by three and three into one by four. पहले हम ये समझ लेते हैं कि फ्रैक्शन होते किस तरह से हैं। जैसे अगर सपोज करो एक सर्कल है, इसके हमने सिर्फ दो हिस्से किए हैं और किसी एक हिस्से को हाईलाइट किया है। तो देखो पहले सर्कल के कितने हिस्से किए हमने, कुल दो हिस्से किए हैं। हाईलाइट एक को किया है तो यह है एक बटे दो, मतलब वन बाई टू। अगर इसी सर्कल को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं, देखो थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया, थ्री इक्वल पार्ट्स में, और एक को हाईलाइट किया है, it means ये है वन बाई थ्री, मतलब थ्री टोटल पार्ट में से एक को हाईलाइट किया है। सेम ऐसे लेते हैं, अगर इसमें हम दो को हाईलाइट कर देते, सपोज इसको भी हाईलाइट करते तो ये हो जाता टू अपॉन थ्री। सेम ऐसी इसको जितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, सपोज सर्कल को हमने फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, one two three four five, one two three four five, और इसमें से सिर्फ दो को हाईलाइट किया है तो ये है टू अपॉन फाइव। टोटल कितने पार्ट्स हैं और कितने पार्ट्स में इसको हाईलाइट किया गया है। तो देखो यहाँ पे अगर हम देखते हैं, यहाँ पहले दिया हुआ है two into one by five. देखो ऐसा कौन सा सेक्शन है यहाँ पे, कौन सी फिगर है इनमें से जिनमें से फाइव पार्ट्स में से एक को हाईलाइट किया गया है। तो देखो डी ऑप्शन आता है, इसमें देखो वन टू थ्री फोर फाइव, इस फाइव में सिर्फ एक को हाईलाइट किया गया इसको, और ऐसे दो हैं, देखो टू इंटू, तो इसका मतलब है ये फर्स्ट वाला सेक्शन डी को बिलोंग करता है। दूसरा देखते हैं टू इंटू वन बाई टू। अब हमें देखना है ऐसे कौन सेक्शन है जहाँ पे दो पार्ट हैं और उनमें से एक को हाईलाइट किया गया है। तो देखो बी पार्ट को देखो, इसमें दो सेक्शन है और एक को हाईलाइट किया गया है। ऐसे दो बार देखो यहाँ पे ट्वाइस है ना, यानी दो बार है, एक और दो बार दिया हुआ है। इसका मतलब बी जो सेकंड पार्ट है वो बी सेक्शन को ही, बी को ही इंडिकेट कर रहा है। नेक्स्ट है हमारा three into two by three. देखो टू बाई थ्री मतलब उसे थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और उसमें से दो हिस्से ले लिए गए हैं। देखो थ्री इक्वल पार्ट्स में कहाँ डिवाइड किया है, यहाँ पे कहीं भी नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर इसको ध्यान से देखें हम इस वाले सेक्शन को, देखो यहाँ पे एक अगर हम यहाँ लाइन ड्रॉ कर दें, देखो किस तरह से हो जाएगा ये, ये पूरा सर्कल वन टू थ्री equal parts में हो गया, जिनमें से दो सेक्शन जो हैं इसके हाईलाइटेड हैं। और ये कितनी टाइम्स है, थ्री टाइम्स। देखो one two three times, it means जो थर्ड पार्ट है वो ए को इंडिकेट कर रहा है। अब लास्ट, लास्ट पार्ट किसको इंडिकेट करेगा, सी को। फिर भी इसको चेक कर लेते हैं, वन आउट ऑफ फोर। देखो इस बॉक्स के अंदर, सभी तीनों बॉक्सों के अंदर वन आउट ऑफ फोर एक सेक्शन को हाईलाइट किया गया है आउट ऑफ फोर। और ऐसे कितने सेक्शन हैं, यहाँ पे देखो तीन सेक्शन है, तो तीन सेक्शन है। तो इस तरह ये फोर्थ पार्ट सी को इंडिकेट करेगा।
Question number two, some pictures A to C, देखो A B and C are given below, tell which of them shows three into one by five, two into one by three, three into three by four. इस सेक्शन को भी, इस क्वेश्चन को भी हम वैसे ही करेंगे। यहाँ दिया है वन बाई फाइव, देखो वन आउट ऑफ फाइव, तो देखो इसका सी पार्ट है जिसमें कि फाइव सेक्शन है, वन टू थ्री फोर फाइव, और एक सेक्शन को कलर किया हुआ है। सेम ऐसी यहाँ भी देखो, यहाँ भी, यहाँ भी, तो कितनी बार देखो यहाँ थ्री टाइम्स है, यहाँ देखो थ्री टाइम्स है, थ्री टाइम। और इसमें क्या दिया हुआ है देखो वन टू थ्री, थ्री सेक्शन को कलर किया हुआ है आउट ऑफ फाइव, थ्री बाई फाइव। यहाँ रिजल्ट कितना आ रहा है three by five. It means A belongs to C. अब आते हैं दूसरे सेक्शन को देखते हैं, वन बाई थ्री, देखो पहले वन बाई थ्री कहाँ है और वन बाई थ्री देखो इसमें है, one out of one two three first part में है। और यहाँ पे देखो दो सेक्शन दिए हुए हैं, तो two into one by three, और देखो इस वाले को देखो वन टू आउट ऑफ थ्री, तो ये टू बाई थ्री आ रहा है। इट मीन्स जो बी सेक्शन है, जो सेकंड पार्ट है, वो ए को बिलोंग कर रहा है। अब तीसरे को देखते हैं, three by four, out of four three section shaded है। देखो वन टू थ्री सेक्शन शेडेड है आउट ऑफ फोर सेक्शन। देखो वन टू थ्री पार्ट, यहाँ भी देखो थ्री पार्ट मेंशन है, तो थ्री आउट ऑफ फोर। अब यहाँ पे क्या हो गया देखो two and one by four, two section complete हैं और ये वन बाई फोर है। इट मीन्स जो थर्ड पार्ट है वो बी को बिलोंग कर रहा है। Question number three, multiply and reduce to lowest form and convert into mix fraction. देखो फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पार्ट में दिया हुआ है सेवन इंटू थ्री बाई फाइव। देखो इस सेवन के नीचे वन सपोज कर सकते हैं हम, तो क्या होगा सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन अपॉन में फाइव। अब इस फाइव से ट्वेंटी वन को डिवाइड करेंगे, देखो ट्वेंटी वन को फाइव से डिवाइड किया, फाइव फोर या ट्वेंटी, तो रिमाइंडर कितना आया वन। जो रिमाइंडर आएगा वो बनेगा इसका न्यूमरेटर, ये आएगा देखो फोर एंड वन बाई और डिवाइजर वही फाइव रहेगा, तो ये मिक्स फ्रैक्शन में आ गया हमारे पास। अब इसका हम सेकंड पार्ट करते हैं। देखो ये वाला पार्ट फोर इंटू वन, देखो ये वन है नीचे, तो फोर इंटू वन ये फोर आ जाएगा, फोर अपॉन थ्री। इसको मिक्स फ्रैक्शन में करेगा ना तो देखो थ्री वन जा थ्री, वन रिमाइंडर आएगा, वन ऊपर नीचे थ्री। बिल्कुल ऐसे ही करना है इसको भी। फोर को डिवाइड किया थ्री से, थ्री वन जा थ्री, थ्री आ गया, नीचे रिमाइंडर वन, तो रिमाइंडर तो ऊपर आ गया हमारे पास न्यूमरेटर में, और ये आ गया यहाँ पर। नेक्स्ट पार्ट, थर्ड पार्ट करते हैं। देखो टू इंटू सिक्स ये आ जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व अपॉन सेवन। सेवन के टेबल में देखो सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा ट्वेल्व, फोर्टीन, ट्वेल्व से आगे हो गया, तो हम इसे लेंगे सेवन वन जा सेवन और रिमाइंडर बचा फाइव, क्योंकि सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व होता है, तो ये आ गया सेवन। इसका नेक्स्ट पार्ट इस पार्ट को लेते हैं, देखो टू को फाइव से टू को फाइव से मल्टीप्लाई किया, फाइव टू जा टेन, टेन अपॉन नाइन। अब इस नाइन से टेन को डिवाइड करते हैं तो नाइन वन जा नाइन, ऊपर रिमाइंडर वन बच गया अपॉन नाइन। नेक्स्ट इस पार्ट को देखो two into four it is eight, eight upon three. अब इस थ्री से अगर हम एट को डिवाइड करें तो थ्री टू या सिक्स, रिमाइंडर टू बाई थ्री। रिमाइंडर को हरदम न्यूमरेटर में रखना है। नेक्स्ट पार्ट, ये वाला पार्ट, फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, फाइव सिक्स जा थर्टी अपॉन टू। देखो टू की टेबल में थर्टी कट जाता है, टू फिफ्टीन जा, और साथ साथ यहाँ भी काट सकते हैं, टू वन जा टू, टू थ्री या सिक्स। अगर ऐसे काटते तो क्या आता, टू इंटू थ्री फिफ्टीन आता इसका आंसर, फिफ्टीन अपॉन वन आता, यानी कि फिफ्टीन आता। और यहाँ से काटेंगे तब भी फिफ्टीन आएगा। देखो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, तो यहाँ भी फिफ्टीन आया, तो यानी fifteen upon one that is fifteen. Next part इसका इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर्टी फोर आया अपॉन सेवन। अब सेवन से इसको डिवाइड करेंगे, सेवन सिक्स जा forty two, remainder two upon seven. Next देखो ट्वेंटी इंटू फाइव फोर, तो इसे मल्टीप्लाई करने से पहले इस फाइव से काट देते हैं हम, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ये फोर और ये फोर सिक्सटीन हो जाएगा, sixteen upon one that is only sixteen. इस पार्ट को देखते हैं, थर्टीन को वन से मल्टीप्लाई किया, ये आ जाएगा थर्टीन अपॉन थ्री। अब इस थ्री से इसको थर्टीन को डिवाइड करेंगे तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, ऊपर रिमाइंडर वन बचेगा, नीचे आ गया थ्री। अब इसका ये लास्ट पार्ट, इस फाइव से इस फिफ्टीन को डिवाइड कर सकते हैं, फाइव थ्री फिफ्टीन, थ्री इंटू ये थ्री कितना आ जाएगा nine, nine upon one that is nine. तो ये आ गए सभी पार्ट के आंसर्स। क्वेश्चन नंबर फोर, शेड, हमें शेड करना है। फर्स्ट पार्ट में देखो one by two of the circles in the box, इस बॉक्स में जितने सर्कल हैं वन बाई टू मतलब आधे सर्कल, मतलब हर दो में से एक सर्कल को शेड करना है। देखो इन दोनों में से पहले दोनों में से मैंने सेकंड वाले को शेड कर दिया, इन दोनों में से एक को शेड कर दिया। ऐसे भी कर सकते हो, टोटल काउंट कर लेते कितने हैं ये। देखो वन टू थ्री यहाँ पे हैं, थ्री यहाँ सिक्स नाइन एंड ट्वेल्व। तो ट्वेल्व में से अगर हम सिक्स को शेड कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, six out of twelve, that is one out of two. हर दो में से एक को करना है, मतलब छः में से बारह में से छः को करना है। तो हम यहाँ पे छः सर्कल को शेड कर देंगे।
अब ये छः सर्कल कौन से होंगे, कोई ज़रूरी नहीं है कि एक लाइन से हों, छः सर्कल कहीं भी हो सकते हैं। हो सकता है कि हमने यहाँ पे शेड किया हो, एक सर्कल यहाँ शेड कर दिया ऊपर, एक सर्कल यहाँ शेड कर दिया है, लेकिन टोटल छः सर्कल को ही शेड करेंगे हम यहाँ पे। नेक्स्ट पार्ट है इसका two by three of triangles in the box. तो देखो टोटल हम इसके देखते हैं थ्री के ग्रुप बनाते हैं, एक ग्रुप ऊपर बन गया, एक नीचे। तो देखो एक दो तीन ग्रुप बन गए इसके ना। आउट ऑफ थ्री ग्रुप्स केवल दो ग्रुप को शेड करना है हमें, तो हम एक इसको शेड कर देते हैं पहले लाइन को, एक दूसरी लाइन को शेड कर देते हैं। देखो दो ग्रुप शेडेड है आउट ऑफ थ्री ग्रुप्स, तो हमें ऊपर के छः सर्कल को शेड ट्राइंगल्स को शेड करना है। नेक्स्ट देखो three by five of square boxes. पहले इस बॉक्सेस को हम फाइव सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो देखो एक पार्ट ये हो गया, ये पहला पार्ट, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, फाइव पार्ट्स हो गए ना। इसमें थ्री पार्ट्स को शेड करना है। तो देखो ये पहले हमने फर्स्ट पार्ट को शेड किया, ये फर्स्ट पार्ट हो गया शेड, फिर दूसरे पार्ट को शेड किया, फिर तीसरे पार्ट को शेड किया। ये पार्ट किधर से भी ले सकते हैं हम, इधर से भी ले सकते थे, कोई भी तीन पार्ट लेके उनको शेड करेंगे तो ये आ जाएगा। तो ये आ गया three by five. Question number five, find first part में है one by two of twenty four और one by two of forty six. पहले हम one by two of twenty four find करते हैं। देखो फर्स्ट पार्ट इसका one by two of, of की जगह मल्टीप्लाई लगाएंगे हम ट्वेंटी फोर। यहाँ देखो टू से ट्वेंटी फोर कट जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो ये आ गया ट्वेल्व। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया ट्वेल्व। अब देखो सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट है one by two of forty six, one by two of forty six, इसे भी कट करते हैं हम, टू टू जा फोर एंड टू थ्री या सिक्स, मतलब ये आ गया ट्वेंटी थ्री। अब देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। देखो two by three of eighteen, तो ये इसका first part two by three of eighteen, three से कट जाएगा एटीन, थ्री सिक्स या एटीन और टू इंटू सिक्स ये आ गया ट्वेल्व। इसका second part two by three of twenty seven, two by three of twenty seven, three से काटा ये नाइन आ जाएगा और टू इंटू नाइन एटीन। हरदम डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर या मल्टीप्लाई में दिए गए नंबर को ही काटना है। अगले पार्ट को देखते हैं हम, three by four of sixteen. देखो इसका first part three by four of sixteen, देखो सिक्सटीन से काट, फोर से काटा सिक्सटीन को, फोर फोर जा और थ्री फोर जा, ये ट्वेल्व आ जाएगा। इसका second part Three by four of thirty six, three by four of thirty six, four से काटा, फोर नाइन थर्टी सिक्स और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। इसका last part four by five of twenty. देखो फर्स्ट पार्ट करते हैं, four upon five of twenty, five से काटा, फाइव फोर या twenty, four into four it is sixteen. और इसका second part four by five of thirty five, four upon five of thirty five, five से काटा, फाइव सेवन जा और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। इस तरह इसके सारे पार्ट आ गए। Question number six, multiply and express as a mix fraction. देखो यहाँ पे दिया है first part three into five and one by five. इसको पहले हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, three into five and one by five, इस फाइव से इस फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव और प्लस वन, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स अपॉन फाइव। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, देखो थ्री से ट्वेंटी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे हम, थ्री सिक्स या एटीन एंड थ्री टू या सिक्स और वन सेवन, सेवेंटी एट बाई फाइव। अब इस फाइव से हम डिवाइड करते हैं सेवेंटी फाइव एट को, देखो और फाइव से सेवेंटी एट को डिवाइड करेंगे, सेवेंटी एट को फाइव से, फाइव वन जब फाइव आ जाएगा, यहाँ दो आ गया, ट्वेंटी एट, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, रिमाइंडर थ्री। तो जो हमारा जो आंसर आया, क्वोशेंट आया, वो आएगा फिफ्टीन एंड जो रिमाइंडर है वो आएगा न्यूमरेटर में मीन्स थ्री और डिनोमिनेटर में फाइव ही रहेगा। तो ये इसका आंसर है। अब हम करते हैं इसका सेकंड पार्ट, मतलब बी पार्ट। देखो बी पार्ट में है five into six and three by four, तो देखो five into six, six and three by four, तो फिर फोर से सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर और plus three twenty seven, twenty seven upon four. अब इस फाइव को ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करना है हमें, तो देखो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ये फाइव आ गया, और फाइव टू जा टेन एंड थ्री थर्टीन अपॉन फोर। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में करते हैं कन्वर्ट। मिक्स फ्रैक्शन के लिए फिर से डिवाइड करेंगे हम वन थर्टी फाइव को फोर से। हम इसको डायरेक्ट भी डिवाइड कर सकते हैं, सेपरेट भी कर सकते हैं। फोर थ्री या ट्वेल्व, वन आ गया फिफ्टीन, फोर थ्री या ट्वेल्व, थ्री रिमाइंडर, तो देखो थर्टी थ्री यहाँ आ जाएगा, thirty three and three upon four, ये सेकेंड पार्ट का आ गया। अब इसका देखते हैं सी पार्ट। देखो सी पार्ट में क्या है, seven into two and one by four, इस फोर से इस टू को मल्टीप्लाई किया, फोर टू जा एट और प्लस वन, ये आ गया नाइन अपॉन फोर।
सेवन से नाइन को मल्टीप्लाई किया, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री अपॉन फोर। अब इस फोर से डिवाइड करते हैं, तो देखो सिक्सटी थ्री को फोर से डिवाइड करेंगे, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, यहाँ टू आ गया, ट्वेंटी थ्री हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी, रिमाइंडर थ्री, इसमें भी रिमाइंडर थ्री बच गया, तो ये आएगा fifteen and three upon four. अब देखते हैं इसका हम डी पार्ट। देखो डी पार्ट में क्या है, four into six and one by three, तो देखो थ्री से सिक्स को मल्टीप्लाई किया, थ्री सिक्स या eighteen plus one nineteen, nineteen upon three. अब नाइनटीन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स अपॉन थ्री। अब इस थ्री से डिवाइड करते हैं, देखो थ्री टू या सिक्स, यहाँ वन बचेगा, सिक्सटीन हो गया, थ्री फाइव या फिफ्टीन, वन रिमाइंडर वन अपॉन थ्री। हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं इसको चाहें तो। इसका next part three and one by four, तो पहले इस मिक्स फ्रैक्शन को हम नॉर्मल फ्रैक्शन लाते हैं इम्प्रॉपर में, फोर थ्री या twelve plus one thirteen, thirteen upon four into six. अब इस सिक्स को थर्टीन से मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स थ्री या एटीन एंड सिक्स वन या सिक्स और one seven, seventy eight upon four. अब इस फोर से डिवाइड करते हैं इसको, देखो फोर वन जा फोर, यहाँ थ्री बच जाएगा, थर्टी एट हो गया, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, दो बचेगा, टू बाई फोर। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम, देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो ये आ जाएगा हमारा nineteen and one by two, एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में। इसका लास्ट पार्ट, देखो लास्ट पार्ट ये है, लास्ट पार्ट को हम सेपरेट कर लेते हैं नीचे। देखो ये है three and two by five, तो फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया, फाइव थ्री या fifteen plus two seventeen, seventeen upon five into eight. अब इस एट से सेवनटीन को मल्टीप्लाई करेंगे, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट वन जा eight and five thirteen upon five. अब इस वन थर्टी सिक्स को फाइव से डिवाइड करते हैं, देखो फाइव टू या टेन, यहाँ टू आ गया, यहाँ थ्री बचेगा, थर्टी सिक्स, फाइव सेवन या थर्टी फाइव, वन बच गया तो वन रिमाइंडर अपॉन फाइव। तो ये लास्ट पार्ट का आंसर आ गया। Question number seven, find first part में देखो ए, ए में दिया हुआ है one by two of first part में है two and three by four और सेकंड पार्ट में है four and two by nine. तो हम देखो इसमें पहले फाइंड करेंगे one by two of two and three by four. A का फर्स्ट पार्ट करते हैं हम one by two of two and three by four.
यहाँ मिक्स फ्रैक्शन दिया हुआ है, इसे पहले हम इम्प्रॉपर में लाते हैं, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। देखो फोर को टू से मल्टीप्लाई किया, फोर टू जा एट, एट में थ्री ऐड किया तो इलेवन, इलेवन बाई फोर। अब इनको मल्टीप्लाई करते हैं, वन को इलेवन से तो इलेवन आ गया, टू को फोर से एट आ गया। अब इसको करते हैं मिक्स फ्रैक्शन में। एट की टेबल में देखो इलेवन कब आएगा, एट वन जा एट और थ्री इलेवन तो बचेगा थ्री बाई एट। ये आ गया हमारे फर्स्ट पार्ट का आंसर। ये हमारा ए का फर्स्ट पार्ट था। अब ए के सेकंड पार्ट को करते हैं। देखो ए का सेकंड पार्ट one by two of, देखो यही फिर लेंगे हम, one by two of four and two by nine, four and two by nine, तो ये आएगा वन बाई टू ऑफ, देखो नाइन फोर या थर्टी सिक्स और plus two thirty eight upon nine. अब देखो यहाँ पे इस टू से हम थर्टी एट को कट कर सकते हैं, तो पहले इस टू से कट करेंगे, टू वन जा टू, यहाँ टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, और ये आ जाएगा नाइनटीन अपॉन नाइन। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं, नाइन टू जा एटीन, ऊपर रिमाइंडर कितना आएगा वन अपॉन नाइन, तो ये आ गया फर्स्ट के सेकंड पार्ट का आंसर। अब हम देखते हैं सेकंड के फर्स्ट पार्ट का आंसर, बी के फर्स्ट पार्ट का आंसर। देखो यहाँ है five by eight of three and five by six, three and five by six. इसको पहले सिंप्लीफाई करते हैं हम, फाइव बाई एट ऑफ, देखो सिक्स थ्री या एटीन, एटीन और फाइव ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्स। देखो इसमें ऊपर नीचे कुछ भी कट नहीं रहा है, तो क्या करेंगे, इसको ऊपर से ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे को नीचे से मल्टीप्लाई करेंगे हम। फाइव थ्री या फिफ्टीन एंड फाइव टू या ten and one eleven upon eight six या फोर्टी एट। अब देखो इसके बाद क्या होगा, अब इसको डिवाइड करना पड़ेगा। फोर्टी एट को अगर हम फोर्टी एट से डिवाइड करते हैं इसको, देखो प्रॉपरली इसको डिवाइड करके देखते हैं, वन वन फाइव को डिवाइड किया फोर्टी एट से, तो देखो फोर्टी एट वन जा फोर्टी एट टू जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन एंड टू फोर जा eight one nine, ninety six. Fifteen minus six ये नाइन आ जाएगा। यहाँ देखो क्या बचेगा, टेन, टेन माइनस नाइन वन आ गया। देखो इस तरह नाइनटीन हमारा रिमाइंडर आ गया, तो इसका आंसर क्या आएगा टू, क्योंकि देखो ऊपर क्वेश्चन में टू आया है, एंड नाइनटीन अपॉन फोर्टी एट। अब बी का सेकंड पार्ट करते हैं हम। बी का सेकंड पार्ट है देखो फाइव बाई एट, यही फिर लेंगे हम five by eight, five by eight of nine and two by three, nine and two by three. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, five by eight into three nine या twenty seven and plus two, twenty seven और टू ट्वेंटी नाइन अपॉन थ्री। इसको फिर देखो अब सिंप्लीफाई करते हैं, फाइव को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, ये फाइव आ जाएगा, फाइव टू या टेन एंड फोर फोर्टीन। नीचे एट को थ्री से मल्टीप्लाई किया, एट थ्री या ट्वेंटी फोर। अब इसको फिर से डिवाइड करते हैं हम, देखो वन फोर्टी फाइव को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करते हैं, ट्वेंटी फोर की टेबल में देखो ट्वेंटी फोर टू या फोर्टी एट, तो ट्वेंटी फोर की टेबल में कब आएगा, ट्वेंटी फाइव की अगर टेबल होती, ट्वेंटी फाइव सिक्स जा वन फिफ्टी होता है, तो लगभग ये सिक्स टाइम जाएगा। अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं इसको हम, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर एंड सिक्स टू या ट्वेल्व एंड टू फोर्टीन, तो वन फोर्टी फोर आया ना, तो ट्वेंटी फोर सिक्स जा, तो ये आएगा सिक्स टाइम, ट्वेंटी फोर सिक्स जा वन फोर्टी फोर, रिमाइंडर वन आ गया, जो रिमाइंडर आया उसे ऊपर रखेंगे, नीचे आ गया ट्वेंटी फोर, तो ये आ गया सेकंड पार्ट का आंसर। क्वेश्चन नंबर एट, ये एक्सरसाइज 2.1 का लास्ट क्वेश्चन है। Vidya and Pratap went for a picnic, their mother gave them a water bottle and that contained 5 litres of water. Vidya consume two by five of the water, Pratap consume the remaining water. How much water did Vidya drink? What fraction of the total quantity of water Pratap drink? तो क्या यहाँ जो टोटल क्वांटिटी ऑफ वाटर है वो कितना है, 5 लीटर्स। अब यहाँ देखो विद्या ने कितना कंज्यूम किया है, टू बाई फाइव। तो जो विद्या का शेयर होगा, विद्या का शेयर होगा, विद्या शेयर कितना होगा, two by five of five litres. देखो 5 लीटर का ही टू बाई फाइव लिया उसने, तो two by five of five litre. यहाँ देखो five five cancel, it means 2 litre share किया उसने। अब जो बाकी बचा हुआ है वो किसने लिया है, प्रताप ने। तो अब यहाँ डायरेक्टली प्रताप का शेयर निकाल सकते हैं ना हम। प्रताप से शेयर कितना आएगा, टोटल 5 लीटर था, विद्या का शेयर माइनस कर दिया हमने, जो बचा वो प्रताप का शेयर आ गया, इट मीन्स 3 लीटर। तो प्रताप का शेयर कितना आया, 3 लीटर ऑफ वाटर।